जटिल समस्या हो या भाग्य वाधा हो व्यापार, नौक्री, शादी की समस्या, करियर की चिंता हो या वैवाईक जीवन में हो सुक्का भाव पाईए अपनी समस्त जोतिश्य तथा वास्तु समस्याओं का सरल, चमतकारी, प्रभाविशाली समाधान, एक जानमाना और विश्वस्तिय नाव आचारे पंडित श्री वैभवनात शर्माजी काशी के चार सो वर्ष पुराने, प्रतिष्ठे और अंतर राष्ट्रे अख्याती प्राव, राज जोतिशी परिवार की आठवी बिड़ी के जोतिशी और वास्तु शास्त्री आचारे पंडित श्री वैभवनात शर्माजी के द्वारा व्यक्तिकर्द या फिर फोन पर अपॉइंट्मेट लेने के लिए कॉल करें 9818-300-146-9990-724-131 या फिर वीमेल करें sharma.webhub at the rate gmail.com पर नमस्कार मैं हूँ वैभवनाज शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं कि दातों की बनावट से आप कैसे किसी लड़की का स्वभाव जान सकते हैं या उससे जुड़ी हुई राज की बातें जान सकते हैं जी हाँ पिछले कुछ समय से हम लोग सामुद्रिक जोतिश के बारे में चर्चा कर रहे हैं लगातार में आपको शरीर के अलग-अलग लक्षडों से किसी व्यक्ति का नेचर उसका स्वभाव उसका बहेवियर जानने की जानकारियां दे रहा हूं इसी करम में आज मैं आपको बताता हूं कि खास्तोर पर किसी लड़की का स्वभाव, उसकी प्रविर्ती या उसके व्योहार के बारे में आपको जानना है, उससे जुड़ी हुई कुछ राज की बातें आपको जानना है, तो आप उसके दांत को देख करके कैसे उसके बिहेवियर को उसकी राज की बातों को जान सकते है जब भी आप किसी लड़की से मित्रता करते हैं दोस्ती करते हैं तो आप सबसे पहले ये जानने की उत्सुता आपके मन में रहती है कि इनका स्वभाव कैसा है ये किस तरीके का व्योहार करती है या किस तरीके की सोच या विचार रखती है तो आईए इसमें आपकी कुछ मदद हम भी कर देते हैं ये जानना कोई बहुत बड़ा काम या कोई बहुत कठिन काम नहीं है आप सिर्फ दांत देख करके भी इन बातों का पता लगा सकते हैं समुद्र शास्त्र में इस विशय में काफी गंभीरता से एक्स्प्लेइन किया गया है समुद्र शास्त्र में ब्रह्माजी ने बताया कि जिस इस्त्री के दांत श्वेत और सारे दांत समान रूप से बराबर होते हैं वो उत्तम गुणों वाली श्रेष्ट इस्त्री यानि महिला होती है ऐसी इस्त्री अपने जीवन साथी और परिवार के प्रती बहुत जादा सने रखती है और सदय वफादार होती है इनमें आत्मविश्वास और उदार भाव भरा होता है ये अपने परिवार की मर्यादा का भी पूरा पूरा ध्यान रखते हैं आमतोर पर ऐसी इस्त्रीयों का जीवन जो है वो सुखमय ही पाया गया है जिन इस्त्रीयों के दात शंक के समान उजवल और बराबर होते हैं ऐसी इस्त्रीयां अपनी अपना प्रभाव बनाने का प्रयास करती है यानि थोड़ा सा डॉ ये भी बताया गया कि जिन इस्त्रियों के दांत उबर खाबर होते हैं, बराबर नहीं होते, उचे नीचे होते हैं, वो विश्वसनियन नहीं होती, यानि उनके अंदर धोखा देने की प्रविर्ती बहुत जादा होती है, और ऐसी इस्त्रियों को सदैव अपने फाइदे की सताती रहती है, वो अपने फाइदे के लिए किसी भी व्यक्ति का नुक्सान यानि किसी भी व्यक्ति को धोखा देने में भी बिल्कुल भी दुबारा सोचती नहीं है, ये अपने परिवार की मर्यादा और परंपराओं को तोड़ करके काम करने में भी गुरेज नहीं करती ऐसी इस्त्रियों की बातों पर आख बंद करके यकीन कभी भी नहीं करना चाहिए ऐसी मानिता है कि जिन इस्त्रियों के दांत बराबन नहीं होते और दो दांतों के बीच में कोई गैप आपको दिखाई दे खाली इस्थान होता है उन्हें जीवन में कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ता है ऐसी इस्त्रियों के वेवाहिक जीवन के संदर्ब में भी कष्ट का सामना करना पड़ता है यानि पती के सुक में भी कमी की आशंका इनके जीवन में सदायव बनी रहती है तो मित्रों दातों को देख करके आप किसी के नेचर और बिहेवियर को उसकी प्रक्रक्रती को उसके स्वभाव को समझ सकते हैं ये कोई बहुत बड़ी rocket science नहीं है हमारे रिशी मुनियों ने ये इस तरीके के तथ है इस तरीके के research करके सब धर्म गरंतों में लिख छोड़ा ह आवशकता है उन चीजों को दुबारा पढ़ने सीखने और समझने की आशा करता हूं कि मेरे ये छोटे छोटे इंफर्मेटिव वीडियो आपको बहुत पसंद आ रहे होंगे अगर अभी तक आपने मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइ नौकरी, शादी की समस्या, करियर की चिंता हो या वैवाईक जीवन में हो सुक्का अभाव, पाईए अपनी समस्त जोटिश्य तथा वास्तु समस्याओं का सरल, चमतकारी, प्रभाविशाली समाधान, एक जानमाना और विश्वस्तिय नाप, आचारे पंडित श्री वैभ नाथ शर्माजी, काशी के चार सो वर्ष पुराने, प्रतिश्ट्रे और अंतर राष्ट्रे अख्याती प्राव, राज जोतिशी परिवार की आठवी भीडी के जोतिशी और वास्तु शास्त्री, आचारे पंडित श्री वैभवनाथ शर्माजी के द्वारा, व्यक्तिकर् पर अपॉंट्मेट लेने के लिए कॉल करें, 9818-300-146-9990-724-131 या फिर इमेल करें, sharma.webhub at the rate gmail.com पर